रामायण का पाठ करने से घर में आरोग्य बढ़ता है, बीमारियाँ कम होती हैं। जिस घर में देशी घी का दीपक जलाकर रामायण की प्रतिदिन आरती होती है, उस घर पर श्रीराम की कृपा सदैव रहती है। जिस घर में पूर्णिमा को प्रति माह रामायण का पाठ होता है, उस घर में अकाल मृत्यु नहीं होती है। रोज सुबह करना चाहिए इस मंत्र का जाप। एक श्लोकी रामायण का जाप रोज सुबह करना चाहिए। सुबह जल्दी उठें और स्नान के बाद घर के मंदिर में पूजा करें। रामायण कितने घंटे की होती है? इसकी विशेषता है कि 21 घंटे की अवधि वाले इस अखंड पाठ में से कोई चाहे तो सुंदरकांड या अन्य कोई प्रसंग सुन सकता है। प्रभु की रहती है कृपा। जिस घर में प्रतिदिन रामायण का पाठ होता है, उस घर पर भगवान शिव, श्री राम जी, सीता जी, श्री हनुमान जी, शनिदेव, नवग्रह, तैंतीस कोटि देवी देवताओं की सदैव कृपा रहती है। उस घर से दरिद्रता भाग जाती है, उस परिवार का यश बढ़ने लगता है, उस घर पर साक्षात माँ लक्ष्मी जी की कृपा बनी रहती है। इस ग्रंथ में चौबीस हजार श्लोकों को पाँच सौ सर्ग और सात कांड में लिखा गया है। घर में सुख शांति बनाए रखने के लिए अधिकतर लोग रामायण या रामचरितमानस का पाठ करते हैं। इस ग्रंथ में श्री राम और रावण की कथा के माध्यम से धर्म और अधर्म के बारे में बताया गया है। ज्योतिषाचार्यों के अनुसार अगर कोई व्यक्ति रोज रामायण का पाठ करता है तो उसे अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है, मन शांत रहता है। अक्सर शुभ अवसरों पर गोस्वामी तुलसीदास द्वारा रचित श्री रामचरितमानस के सुंदरकांड का पाठ किया जाता है। शुभ कार्यों की शुरुआत से पहले सुंदरकांड का पाठ करने का विशेष महत्व माना गया है। दरअसल रामायण का पता या रामायण पढ़ने का एक तरीका मार्ग बताया गया है, जो रामायण पढ़ने का एक सही और सरल मार्ग है। रामायण के दोहे एक बार में आप कम से कम पाँच दोहे पढ़े जाने, उसके बाद सात या ग्यारह या इक्कीस तक पढ़ सकते हैं। इतना याद रहे कि रामायण का समापन अगर करते हैं तो दाएं साइड है। समापन करने के बाद रामायण की आरती करें।